नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
पंजाब में गुरदासपुर के बीजेपी सांसद सनी देओल अगले साल यानी 2024 में होने वाला लोकसभा चुनाव नहीं लड़ना चाहते। एक इंटरव्यू में अगला लोकसभा चुनाव न लड़ने की घोषणा खुद सनी ने की। हाल में आई अपनी फिल्म गदर 2 के बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट होने के बाद सनी अब राजनीति छोड़कर पूरी तरह फिल्मों में ही काम करना चाहते हैं। सनी ने कहा कि मैं अब सिर्फ एक एक्टर की तरह रहूंगा। आप एक ही जॉब कर सकते हैं, मल्टीपल जॉब करना संभव नहीं। 2019 के लोकसभा चुनाव से पहले जब मैं राजनीति में आया तो सोचा था कि ऐसी वैसी चीजें होगी, लेकिन यहाँ जो कुछ होता है वो मैं एक्टर की तरह काम करके भी हासिल कर सकता हूँ। फिल्मों में भी मुझे लोगों का प्यार मिल ही रहा है। सनी देओल ने कहा कि एक्टर रहते हुए जो मेरा दिल करेगा मैं कर सकता हूँ। राजनीति में जो मैं नहीं करना चाहता वह करूंगा तो वो मुझसे बर्दाश्त नहीं होगा। मैं सांसद जाता हूं तो मुझे लगता है कि यहाँ देश चलाने वाले लोग बैठे हैं, सभी पार्टियों के नेता बैठे हैं, लेकिन वो कैसा बिहेव करते हैं और हम दूसरों को सलाह देते हैं कि ऐसा बिहेव न करें। सनी ने कहा कि हमारा आचरण ठीक होना चाहिए। जब चीजें ठीक नहीं दिखती तो मुझे लगता है कि मैं कहीं और चला जाऊं। मैं अभी 2024 में कोई चुनाव नहीं लड़ूंगा। मैं एक्टर के तौर पर ही काम करूंगा। मैं वैसे ही देश सेवा करता रहूंगा जैसी अब तक करता आया हूं। मुझे यकीन है कि एक एक्टर होते हुए मैं युवाओं और देश के लिए बेहतर काम कर सकता हूं।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।